नमस्कार, मैं इंदु आहूजा आप सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप एकदम खुश होंगे और अपना पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं आपको बहुत ही अच्छी एक जानकारी देने जा रही हूँ। अगर आप नवरात्रि का व्रत रखते हैं और आप कन्या पूजन करते हैं तो ये जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्व है। अगर आप नवरात्रि के जो व्रत होते हैं वो नहीं रखते, उसके बावजूद भी अगर जो आज मैं आपको बातें बताने वाली हूँ, अगर आप ये भी करते हैं तो इससे परिवर्तन आप अपने जीवन में देख पाएंगे। अक्सर जो कन्या पूजन होता है या तो वो अष्टमी वाले दिन होता है, नवमी वाले दिन भी होता है, दोनों में से कोई भी, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या फॉलो करते हैं। और ये भी माना जाता है कि जब तक कन्या पूजन नहीं होती तब तक व्रत आप नहीं खोल सकते, बस कन्या पूजन के बाद ही व्रत खोला जाता है। अच्छा, ये भी मान्यता है कि नौ कन्याएं जो दो और दस साल के बीच की होती है उनको बुलाया जाता है। नौ कन्याएं और एक कंजक यानी कि एक जो छोटा लड़का होता है उसको बुलाया जाता है। उनको माना जाता है कि वो भैरव का रूप है। जब तक नौ कंजकियाँ और एक कंजक नहीं होता तब तक वो पूरा नहीं होता। लेकिन अगर ये पॉसिबल आपके लिए नहीं हो पाता कि आप कहाँ से नौ कन्याएं लेके आएँ, कई बार ऐसी दिक्कत आ जाती है, तो मिनिमम एटलीस्ट दो कन्याओं को आप ये पूजन कर सकते हैं या उनको खाना खिला सकते हैं। अगर आप बाहर से किसी को नहीं बुला सकते तो आपके रिश्तेदार में से ले सकते हैं। आपकी जो घर में अगर बेटी है, कन्या है दो और दस साल के बीच में, तो उनका भी काउंटिंग आप कर सकते हैं। आपको बेटा है तो आप उसका भी काउंटिंग कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आप बाहर से ही बुलाएं। अच्छा, ये वीडियो बनाने का मकसद मैं आपको बताती हूँ कि दो साल से दस साल की जो कन्याएं होती हैं ना, उनका एक महत्व होता है। उनमें एक, वैसे तो माना जाता है कि देखिए वो माता का ही रूप है, लेकिन वो कौन सा रूप होता है, कौन सी एज में, उस बारे में आज मैं जानकारी आपको दूंगी। और पर्टिकुलर एज की जो कन्या की पूजन अगर आप करते हैं या उनको गिफ्ट आप देते हैं ये पर्टिकुलर एज की, तो उससे क्या आपको ब्लेसिंग्स मिल सकती है या कौन सी तकलीफ़ आपकी दूर हो सकती है। तो इस वीडियो को पूरा आप अंत तक सुनिएगा। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करती हूँ। जब कन्या यानी कि जो लड़की अगर एक साल की है तो ऐसा माना जाता है कि वो वर्जिन कहलाती है। दो साल की कन्या को कुंवारी कहा जाता है, यानी कि कुमारी का स्वरूप उन्हें कहा जाता है। और अगर आप दो साल की कन्या की पूजा करते हैं या उनको आप गिफ्ट देते हैं या उनको खिलाते हैं, तो ऐसे में आपके पैसे की कोई भी तकलीफ़ या आर्थिक अगर आपको कोई भी समस्या है तो वो आपकी दूर हो सकती है। यहाँ तक कि अगर आपको कर्जे की भी प्रॉब्लम है तो वो भी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो सकती है।
ऐसा माना जाता है कि जो तीन साल की जो कन्या होती है वो त्रिमूर्ति का रूप होती है। अगर वंश आगे नहीं बढ़ रहा है या संतान प्राप्ति नहीं हो रही है या आपको दूसरा बेबी चाहिए और वो उसमें आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही है, बार बार एबॉर्शंस हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही है, तो अगर आप तीन वर्ष की आयु की कन्या की पूजा करते हैं या उनको कुछ भी गिफ्ट देते हैं या खिलाते हैं तो इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। ये नवरात्रि के दिनों में यानी कि अष्टमी या नवमी वाले दिन करेंगे तो वो ज़्यादा शुभ रहेगा। अच्छा, ये जो भी मैं आपको बता रही हूँ, इनकेस आप इस नवरात्रि नहीं कर पाते तो देखिए साल में चार नवरात्रि आते हैं जो गुप्त नवरात्रि भी होते हैं, तब भी आप ये कर सकते हैं। आप इन उपायों को रिपीट भी कर सकते हैं। अच्छा, ये भी मुझे सवाल आ सकता है कि कन्याएं तो जो हमारे घर में आती है वो अलग-अलग एज की होती तो वो तो और भी अच्छी बात है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे महत्व बता रही हूँ ताकि आपको पता लग सके। अच्छा, अगर चार वर्ष की कन्या है तो, तो उन्हें कल्याणी का रूप माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि सभी सुखों की प्राप्ति होती है। पाँच साल की कन्या को रोहिणी का रूप माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि अगर सेहत में कोई भी दिक्कत है या हेल्थ इश्यूज़ कुछ भी आ रहे हैं तो इनकी पूजा करने से आपको बहुत ज़्यादा लाभ हो सकता है। छः साल की कन्या को कालिका का रूप माना जाता है। अगर आपके काम में बहुत ज़्यादा विघ्न आ रहे हैं, लास्ट मिनट पे आपके काम बिल्कुल भी नहीं होते हैं, बहुत ही ज़्यादा आपको दिक्कतें आ रही है, बहुत ही ज़्यादा आपके जीवन में दुख है, तो इनकी पूजा करना आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। सात वर्ष की कन्या को माना जाता है कि वो चंडिका का रूप है और ऐसे में अगर आप उनकी पूजा करते हैं तो आपको धन और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। आठ साल की कन्या की पूजा करने से आपको बहुत सारे लाभ हो सकते हैं। अगर आपको काम में उन्नति नहीं हो रही है, प्रमोशन नहीं हो रही, बिजनेस आपका अच्छा नहीं चल रहा है, तो ऐसे में इनकी पूजा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। आठ साल की कन्या को शांभवी का रूप माना जाता है। नौ साल की कन्या को दुर्गा का रूप माना जाता है और ऐसे में माना जाता है कि इनकी पूजा करने से सर्व कार्य आपके होने लग जाते हैं। जो बहुत टाइम से आपके काम नहीं हो रहे थे वो अब होने लग जाएंगे, सभी सुखों की प्राप्ति भी होगी। दस साल की कन्या की पूजा करने से माना जाता है कि आपके सर्व कामनाएं, जो भी मनोकामना है वो आपकी पूर्ण होती, चाहे फिर वो कोई भी मनोकामना हो। तो ये जानकारी मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। ज़रूर से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपकी ये वीडियो शेयर करने से आपको नहीं पता कितने लोगों की मदद हो सकती है।
वैसे तो देखिए, जो बेटी होती है वो हमेशा माता का ही रूप होती है। ऐसा नहीं है कि यही पर्टिकुलर एज की अगर आपको नहीं मिले जो आपकी मनोकामना है और दूसरी एज की आपको मिल गई तो आपको दिक्कत आएगी, ऐसा नहीं है। आप विश्वास के साथ और पूरी श्रद्धा के साथ अगर आप ये पालन करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, यानी कि कन्या पूजन करते हैं, या आप उनको अच्छे अच्छे तोहफे देके खुश करते हैं, तो उससे भी आपको बहुत सारा ढेर सारा आशीर्वाद मिलेगा। वैसे मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे शॉर्टकट में बता देती हूँ कि किस तरह से कन्या पूजन होती है। जब कन्याओं को आप घर पे बुलाते हैं तो उनको साफ़ सुथरी जगह पे आपको बिठाना चाहिए। सबसे पहले आपको उनके पैर धो लेने चाहिए, यानी उनके पैर पानी से या दूध आप थोड़ा सा उसमें मिला सकते हैं। उनके पैर आपको साफ़ करने हैं, पोंछने हैं। उसके बाद आपको उनको लाल चुनरी पहनानी होती है। अगर आपके पास फूलों की, ताज़े फूलों की माला है तो वो आप उनको पिला सकते हैं, या फूल उनको ऐसे भी आप दे सकते हैं। उनको कुमकुम का और अक्षत का आप तिलक लगा सकते हैं। इसके बाद आपको उनको, जैसे कि माना जाता है कि चने होते हैं ना, जो काले चने, वो या छोले, पूरी और खीर आप दे सकते हैं, हलवा बना के आप दे सकते हैं, या जो भी बच्चों को पसंद है ना वो आप उनको खिलाइएगा तो वो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसी के साथ साथ आप उन्हें खिलौने दे सकते हैं, या स्कूल की कोई भी जो चीज़ें होती हैं जो उन्हें काम आती है डेली लाइफ में, ऐसी चीज़ें अगर आप देंगे तो वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आपको भी अच्छा लगेगा कि हाँ जो आपने चीज़ उनको गिफ्ट में दी वो इस्तेमाल कर रहे हैं और बच्चे वो खुश होकर लेके जा रहे हैं। तो इस तरीके से आप उनको तोहफ़े भी दे सकते हैं। बहुत ही आसान होता है। अगर वो आपके घर पे बैठ के नहीं खाते तो कोई बात नहीं, आप उनको बैग बना के भी, पार्सल करके भी आप दे सकते हैं। तो ऐसा भी अगर आपने विश्वास के साथ किया माता को मानते हुए तो ज़रूर आपकी मनोकामना पूरी होगी। और मैं फिर से रिपीट कर दूं कि अगर आप व्रत नहीं रखते तो भी अगर आप ये कन्या पूजन करते हैं या ये जो मैंने आपको बताया इस तरीके से अगर छोटे तरीके से भी आप करते हैं तो ज़रूर इसका आपको फल मिलेगा और बहुत ही अच्छा फल मिलेगा। इस उपाय को आप ज़रूर से करके देखिएगा, आप वाकई में मुझे गुड न्यूज़ देंगे। और हाँ, एक और चीज़ मैं यहाँ पे रिपीट करना चाहूँगी कि अगर आप पूरी तरह से अच्छे से करना चाहते हैं तो नौ कन्याएँ यानी कि नौ कंजकियाँ और एक कंजक का होना बहुत ही ज़रूरी है। आपको ये बात पता ही होगी कि जब वैष्णो देवी भी जब हम मंदिर में दर्शन करने जाते हैं तो जब तक भैरव बाबा का हम दर्शन नहीं करते तो माना जाता है कि वैष्णो देवी माता का जो दर्शन होता है वो भी अधूरा होता है। तो इसी प्रकार से नौ माता, नौ जो कंजकियाँ हैं वो उनका रूप है माता का, और जो एक जो कंजक है वो भैरव बाबा का रूप है। तो इस तरह से वो कंप्लीट हो जाता है। तो अगर आप नौ कंजकियाँ और एक कंजक को बुला के अपने घर में खिलाते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा शुभ होगा। बाकी जैसे आपको कंफर्टेबल लगे आप कर सकते हैं।
तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर से कर लीजिएगा। बेल बटन को प्रेस करने से जो भी आगे आने वाली वीडियोस है उसके बारे में आपको पता लग जाएगा। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। आप मेरे दूसरे दो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको वो चैनल पसंद आए तो। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार, जय माता दी।